Inscribe a square in a given circle. किसी भी गिवन Circle में स्क्वायर को कैसे इंस्क्राइब करना है ये आज हम सीखेंगे। क्योंकि स्क्वायर को इंस्क्राइब करना है तो ये कुछ इस तरह की शेप होगी जिसमें Circle के अंदर स्क्वायर होगा और स्क्वायर के जो कॉर्नर्स हैं, जो वर्टिसेस हैं, वो Circle के सरकमफ्रेंस को टच कर रहे होंगे। तो इसको कहते हैं inscribe a square in a given circle, या हम इसको कह सकते हैं circumscribe a circle in a square. अगर हमें स्क्वायर गिवन हो और Circle को सर्कमस्क्राइब करना हो तब भी यही शेप बनेगी, और अगर Circle गिवन हो उसके अंदर स्क्वायर को इंस्क्राइब करना हो तो भी यही शेप बनेगी। तो आज हम इस शेप की ज्योमेट्रिक कंस्ट्रक्शन देखेंगे जिसमें हमें Circle गिवन होगा और हमने स्क्वायर को इंस्क्राइब करना है। इसके लिए हमें एक Circle गिवन है जिसका सेंटर है ओ। इसको कंस्ट्रक्शन स्टेप में लिखेंगे given a circle with centre O. तो सबसे पहला स्टेप ये होगा कि हम इसके डायमीटर्स ड्रॉ करेंगे। टू डायमीटर्स ड्रॉ करना है इस तरह से कि दोनों एक दूसरे के ऊपर परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करें। तो इस डायमीटर को हम नाम दे देते हैं ए सी। अब इसके परपेंडिकुलर हमने दूसरा डायमीटर ड्रॉ करना है, तो इसके लिए हम कंपास को मुनासिब सा ओपन करेंगे जितना हमें आर्क ड्रॉ करने में आसानी हो, और सेंटर पे रखते हुए एक आर्क इस तरह से ड्रॉ कर देंगे। इसके बाद इसके एक कॉर्नर पॉइंट पे रख के हमने क्या करना है, 90 का एंगल बनाना है ताकि वो एंगल जो है वो परपेंडिकुलर लाइन फाइंड करने में हमारी हेल्प करे। तो ये फर्स्ट कट जो है ये 60 डिग्री का होता है, ये हम जानते हैं। इसके बाद जो सेकंड कट होगा वो 120 डिग्री का होगा। तो हमें 90 डिग्री का चाहिए। इसके लिए हम क्या करेंगे, इनके दरमियान में आर्क लगा देंगे, एक इस पॉइंट पे रखते हुए, एक और एक दूसरे पॉइंट पे रखते हुए। स्टेप सेम वैसे ही है जैसे हम 90 डिग्री का एंगल बनाने के लिए करते हैं। यहाँ पे हमने 90 डिग्री का एंगल ही बनाना है। तो ये दोनों आर्क एक दूसरे को इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। अब हम स्केल की मदद से इस पॉइंट को, सेंटर को इस पॉइंट से जहाँ पे ये दोनों आर्क एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं ज्वाइन करेंगे और इसको आगे एक्सटेंड करेंगे Circle के सरकमफ्रेंस के एंड तक, क्योंकि हमने डायमीटर ड्रॉ करना है। तो इस तरह से हमारे पास दो डायमीटर्स आ गए हैं जो दोनों को एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट कर रहे हैं। आप इस एंगल को चेक भी कर सकते हैं, ये एग्जैक्टली 90 डिग्री का एंगल है। अब इसको कंस्ट्रक्शन स्टेप में लिख लेंगे, through O draw two diameters A C and B D which bisect each other at right angle. A C और बी डी डायमीटर हमने ड्रॉ की जो एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं 90 डिग्री पे। अब हमने स्केल की मदद से पॉइंट ए को डी के साथ, डी को सी के साथ और सी को बी के साथ और बी को ए के साथ ज्वाइन करना है। इसके लिए स्केल ले आते हैं और स्केल की मदद से सबसे पहले पॉइंट ए और डी को आपस में ज्वाइन कर लेते हैं।
इसी तरह से पॉइंट बी और सी को ज्वाइन कर लेते हैं और इसी तरह से पॉइंट ए और पॉइंट बी को भी आपस में ज्वाइन कर लेते हैं और पॉइंट डी और सी को भी ज्वाइन कर लेंगे। स्केल को यहाँ से हटा देते हैं और इसको स्टेप्स में लिख लेंगे। Join A with B, B with C, C with D and D with A. A B C D is the required square inscribed in the circle. तो जो ए बी सी आया है, ए बी सी डी जो है ये क्या है, ये हमारा रिक्वायर्ड स्क्वायर है जो कि एक Circle के अंदर इंस्क्राइब्ड है। हम इसको मेजर करके भी एंड पे चेक करेंगे कि ये परफेक्टली स्क्वायर बना है कि नहीं बना। अगर स्क्वायर है तो इसके चारों साइड्स इक्वल होने चाहिए। अब अगर हम इसको देखें, यहाँ पे स्केल रखें तो इसकी एक साइड की जो लेंथ है वो तकरीबन आ रही है 4.9। तो हम इसको लेते हैं और इसको ओपन करेंगे इसके लेंथ के बराबर। इसके बाद इसको यहाँ से मेजर करेंगे तो अगर इस साइड पे रख के देखें तो इसकी भी सेम यही लेंथ आ रही है। इसी तरह इस साइड पे भी सेम यही लेंथ है। स्केल को यहाँ से हटा देते हैं और उसके बाद इसको यहाँ से उठाते हैं और यहाँ पे रख के देखते हैं तो इसकी भी सेम लेंथ है, यानी कि चारों साइड्स की लेंथ बराबर है। इसका मतलब ये एक स्क्वायर है। तो आज की वीडियो में हमने सीखा inscribe a square in a given circle के बारे में।